कि अच तर देखे ताछ प्ल्डेवा कि अच्छिए ते तर देखे तुछ शुक्राइब पंगले में साब लोग ज्यादा आ गया क्या साब लोग नहीं भाया अपने लोगों का सामान है सब को देता वा जाओंगा अजीब बेगारी आधी है खाम खाँ दूसरे का बोज लादे फिरता रहता है अरे नौबत तू कवा अब ये नौबत के बच्चे दो घंटे से आ बैठा हूं कहां गया था तू वो तू पहले अंदर चल मैं तिले चिलम मनाता हूं बाद में बात करेंगा नहीं मैं चिलम मिल अलू ले उसी में देर हो गए ये बज़देवा तेरे पीचे को घूद गूद तरहने दा हूए या तो फिर इस थेले में आलू की जगह ये कोईने कैसे है मतार ये देख मरगा क्या हूआ सब गड़बड हो गए क्या हूआ थेला बदल गया किसी अब क्या मालम किसे दस बा गड़ देने के लिए दिया था इसके घर अब चुला कैसे चलेगा और ये मंगर तेरे घर आलू कैसे पटेंगे हाँ वो भी ठीक है हाँ मेरा जला नंत को खला सेके घर चला गया हो गए नहीं बैजियो एक बार क्यों हाँ तू लू है तो कुछ भी कह तू यार है यार के भीया मैं ये पुछता हूँ कि ये तू दुनिया भर की बेगार अपने सर्फ पर जादे क्यों फिरता है यार बेगार क्या सब अपने ही लोग है किसी का छोटा मोटा काम करने में क्या पिगरता ये इतने अपने हैं ना, सब के सब तुझे पिनिरापुल का साल समझते हैं सारी पिनिरापुल बन देव, ओ बन देव लोग, आगे तुम्हारी दाजी, अब निप्टो इस से अरे क्या मगा रहा था मैंने तुस्ते अकेले, अम्रूत, सेफ और हां संत्रे तब दीदे भार के देख, सेफ खंत्रे हैं इस थारे में अरे, गॉल का क्यों नहीं, गॉल देख ले लोगत, धरम करम के दिल, कैसा खज़त दिया है इस मर जाने ने भलभलारी के जगा मांख मिट्टी पकड़ा थी लाके मुझे पापी ने अरे राम, अरे मावसी यहां गंगा जल भी नहीं मिलेगा कहीं जल्ती हो गे दादी, यह तो कादर बड़ा का थला है अरे तो मेरा भी तो होगा कहीं तुम्हार थला दादीउग वो उसके पस चला गया होगा तुम ठलो मैं भी प्ता लगा क्या आते हुआ नौबत थी है, मुझे जरब भगवान तेरा प्रदाते ये लो दादी जाने किसका मुझ देखा था आज सुभाई सुभाई भूल हो गई दादी भूल हो गई दादी बोल अब मानता है क्या? यही के तू उल्लू है किसी को साथ भलाय करने वाले को उल्लू कहते है बलके आजकर उल्लू का पठ्था कहते है अब थूरी देर बाद बढ़ ही आएगा तेरा मातम करने और नंकु खला से आएगा तेरा भूत उतारने बंदेवा लो आगे तुमारे चाचा जा रहे जाप समालो ने जा जूती खिट जाती ये सब इन आवारा गर्दू की संगत का नतीजा है वो तो ठीक है लेकिन इसके बदले में कोई फ़लों का थेला भी तो दे गया होगा अबे तू कॉन होता है तुसेने वाला हाँ चाचा वो फ़लों का थेला फ़लों का नहीं करेलों का उसकी भाजी बन ये लिए हाँ मर गया चाचा वो तो बाबू बने का था तो नहीं क्या करो तो कम से कम करेलों के पैसे ही तो पीच में मत बोल नौबत के बच्चे है करेले हम ने मगाय से जो हम पैसे दे लेकिन चाचा ये गोश के पैसे हैं हम क्या पैसे आंकनी में बाले घूंते हैं चाचा अले मोबत मैं सब का सामान देखके आता तेरा भी बरत है क्या आज रोटी कपकाएगा अरे हाँ चलो पहले रोटी पागा रेता पैसे अलू और के तो खोईले हो गए लोट मिरस तो तो मेरी एक बात मानेगा हां नेनेख मानेगा ना मेरी बात हाहा बोलो न यह लोग रोग लोग लोटी खाएगा तो कर लेगा जर जाएगा तेरा तो शादी कळ ले पकी पता ही रोटी भी मिल जाएगी और ये अक्कल जो खुतल हो गई है उसके भी धारा जाएगी और इस खुझाई खिलम जारी से भी छूड़ जाएगा अहा शर्मा रहें जो किदा अबे तुम हां कर तो मैं कर ही लड़की पकी के देता है एक तम गुल बदल ये काम तुम्हें खुद ही करूँ अब तिससे नहीं होगा देखो ये मामिला तुम्हा बारीक है नोबर लड़की मैंने देख रखी है अच्छा असल में सपने में वो मेरा सपना ही है और मैं जानता हूँ उसका भी यही सपना है बात्चित हुई कभी तो फिर तू कैसे जान गया बारम उसकी नजर से आँ पांच हाँ के आजमी को तो पैचानते नहीं और अवरत की नजर पैचानते हो उसकी नजर पैचानता हूँ अच्छा तो मामिला कह हो गया है कौन ही वो है कोई अब तुझी क्यों बता हूँ देख बल दो मुझे जब तुरी आकल पर भ्रोसा नहीं है तो भगार नजर पर कैसे हो सकता है अवरत के मामिले में समझडारों से जाजपरक करावे में अच्छी होती है एक दफा दिखा दे देखो गया हाँ देखो अभी हाँ अभी हाँ देखो अब ना अच्छी रहा देखो और नोबत एक दफा मेरी नजर से भी तूरी नजर देखो उसकी करम चाच्चों एक मरतबह मीरी नजर से देख इस मोटी भैंस को क्या क्या कहा मोटी भैंस मेरे यार, मेरे दोस्त, मेरे बाप, मेरे भाई, तु बुद्दू है, तु उल्लू का पठ्ठा है, तु पिंज्रा पोल का सांड है, तु हुली का भाण है, तेरी अकल ख्राब है, हो गई है, तु पागल हो गया है, पागल, ऐसका, ऐसका, बड़ी मर्द महारा हुलत है, मेरी हट्डी फसली एक करके रग दी, भगवान के लिए तु उससे शादी मत कर, उससे शादी मत कर, भगवान के लिए, अरे नौपर, तुम्हें गलत सेमी हुई है, वो नहीं थी, वो पीछे खड़े दे, कौन, खोपा, अरे तु मुझे पहले जू नहीं बताया, उल्लू के पठे, कम से कम उसे जी भर के देख तो लेता, तो आप देख लो ना, आप देखना देखना छोट, मेरी मान, तो तु जल्दी से उससे शादी कर, फिर देख भी लेंगे, और गरमा में उससे बात कर लेना, क्या बात करूं? वो मैं तुझे समझाओंगा, चल्दी चल्दी, चल्दी के वो मैं परोब मैं परोब आप देखना, क्याओंगा क्यों खिर थार्णा बात कर देखसे भी है जाओंगा, वो मैं तुझे से थाएंगा, वो आपालोग। आव बोपा कि है दो कुछ?! गोपा क्या है गोपा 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 इतना सुनते वे तो मुझे पहुत देन होगा और कुछ बोलना नहीं आता गोपा मैं ते साथ लगन करूंगा उलहन से तुम्हारा मिलन होगा ओ मन थोड़ी धीर धरो बाहों में चांदी का बदन होगा ओ मन थोड़ी धीर धरो दुलहन से तुम्हारा मिलन होगा ओ मन थोड़ी धीर धरो चांद परी है चंचल है वो तेरी है चित चोर चांद परी है चंचल है वो तेरी है चित चोर मुख़़े को ही तक्ते तक्ते हो जाएगी भोर गोरी धन का तुम्हें दरसन होगा ओ मन थोड़ी धीर धरो बाहों में जान्दी का बदन होगा ओ मन थोड़ी धीर धरो वो है तेरी पदमिनिया और तूबां का रजपूत गजभर की छाती रखता है दिल भी रख मजबूत मैंनो नेनो में रन होगा तो मन छोड़ी धीर धरो बाहों में चांदी का बदन होगा ओ मन छोड़ी धीर धरो गुलवन से तुम्हारा मिलन होगा ओ मन छोड़ी धीर धरो गज़न से घाराम चांदी का बदस का दो्राव दोड़ी धरो झाल झाल फेजिए बारे बारे रहो जब टार। ईहीत, प्येम्कार्टावस। मलान टारी अडरा को बार टारा टार रा कुछ बाराक के अरी जहाएाई प्लारा को अप्ला यृजा बारा कल शार कि अजया जारा को सिंगियो खो भारा को जब एटने धिर एक रार मुश्वां सामा पर तो गारा कर दो लुडेत कर दोड़ा लाया थानॉ स्ब्सक्राद, स्ब्सक्राद, बाला! झाल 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 पर दुटर रामदास हां विटिया क्या यह भी बिख जाएगी नहीं बिटिया जैसे अउलाद नहीं बिख दी वैसे मां भी नहीं मेने मां को कभी देखा नहीं पर जब जबम इस मूर्ती को देखा है तब ही तब मां की याद आई है मेरी मां ऐसी ही थी ना रामदास हाँ बिट्या मल किन ऐसी ही थी भरूसा रखो यह रामदास बिख जाएगा और यह मां की मूरती कफ़ों नहीं बिखेगी करेंगे दोएफड़57 थाँ कि दकती कि एी भर्स बस्ट आदने अच Kirsty समत कि हाँ कि अर्एबबबबबबबबबबबबबबबव रे ट्सांवेते कि उन् without the पर और विप एके ब्यामदा रने अंपछ भरूसा राभरू को ॢोल्यों थी याचा कि जग. कि जनम भर की जोड़ी हुई माया आज इस तरह धूल में मिल जावेगी मालिक अर जाने का है भले आदमियों को नसी बैशातर का देता है यह जिंदगी है रामदास पुद्रत का यह कानून है कि जिंदगी हमेशा चलती रहे आदमी मर जाए और पैसा करदिश में रहे ऐसा नहोता तो बाशाते दुनिया की छाती पर एक आफत होकर रह जाती मैं तो यह सोच रहा हूं मालिक कि यह जोड़ जुनम की देंदारी में जब घर घरों दर निला हो जाएगा तब आप अपनी हिन मौली जट कहा रहे के बचावें लिए मैं अपनी इज़त आब रूप के लिए फिक्रमंद नहीं मेरे भेटे की लाडली निशानी बेघर बेदर होकर तेरी पोती का क्या होगा रामदास मेरे उमर भर आपका नमक खाया है मालिक अब हक अदा कि यह बिना ही इमांदार के आशू नमक से ज़्यादा महिये होते हैं रामदास मेरे दुख में आसू बहा कर तुम हक से भी कुछ ज्यादा आदा कर चुके हो इसका मतलब तो ही भया ना किया मालिक के अबरु बचावा के खाते आसू बहा के सिवार कुछ न कर पावेंगे मैं भी और क्या कर सकूंगा रामदार सकूंगा मालिक जब मेरा बेटा इस मदनलाल का कर चुकाने की फिक्र में बेवक्त की मौत मर गया तो मैंने उसकी बेटी को ये कहकर बहलाया था कि बिट्याए मैंने तेरे खेले खाने के लिए तौलत के अम्मार लगा रखे लेकिन आज मैं कुछ नहीं बचा पाऊंगा बचाने वाले के हाथ हदार होते हैं आप अपनी पोती के लिए खामखा परेशान हो रहे हैं मैंने ठीक कहा ना मदन बाबू जी हाँ क्या मतलब मिस्टर मदनलाल तो खुद ही ये जबती निलामी रुपाने के लिए तया है मैंने ठीक कहा ना मदन बाबू जी हाँ, इस महरबानी की वज़ा है, महरबानी कैसी है, ये तो लेंदेन की बात है, आप अपनी पोती रमा की शादी मिस्टर मदनलाल से करा दीजिए, और ये फॉरन कुर की रख करवाने के लिए तायार है, मैंने ठीक कहा ना मदनलाबू, जी हाँ, इस दो बच्चों के बे और इन हारात ने से बहतर कोई, मैंने ठीक कहा ना, मैं तुरसे मिस्टर मदनलाल की महरबानी ही करूँगा, इस जमाने में वो शादी जैसी मुसीबत में फर्द कर भी, अपना एक लाख बीस हजार रुपया छोड़ने के लिए तायार, एक बात पूछूँ आप से, जरूर आप जरूर एक नहीं दो पूछी, आप वकीर हैं या शादियों के दल्लाल, ये घर तो इस घर का सारा सामान आपके सामने पड़ा हुआ, खामोशी से अपना काम कीजिया, मुझे किसी की महरबानी की जरूरत नहीं है, मदन बाबू, मैं आप से कुछ कहना चाहती थी, कहिए, आईए, नसीब के मारे हुए मेरे बुढ़े लाचार दादाजी के दुखते हुए दिल पर ठोकर मारकर, आपको क्या मिला? मैं किसी के दिल पर ठोकर वोकर नहीं मारता, ये तुम्हारी समझ का कुसूर है कि मेरा अहसान तुम्हे ठोकर मालूम होता है, क्या दूसरों की मजबूरियों से फायदा उठाने का नाम एहसान है मैं तुम्हारी इज़त के लिए अपना लाखों रूपय कर्स छोड़ रहा हूँ शादी करके अपने महलों में ले जाकर तुम्हारी हैसित को उठा कर आसमान से लगा रहा हूँ इसे तुम मजबूरी से फायदा उठाना देती हूँ मदन बाबो हम लोग इस वक मुसीबत में हैं हम दर्दी की जरूरत में हैं हमें दुख ना दीजिए मुझे किसी के दुख सुख से कुछ लेना देना नहीं है मैं सिर्फ अपना सुख चाहता हूँ मैं भी सुख चाहती हूं मदन बाबो अपने बुडेंदाजी का सुख चाहती हूँ सुख जैसे महेंगई चीज चाहती हूँ तो मेरि बात मन्जूर करनी होगी ना करूं तो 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 मैं तुम्हें दरबदर कर दूँगा तुम्हारे शान और शौकत के इंस्तबूंतों को धूल बजाकर निलाम कर दूँगा एक एक मीवाले के लिए तरसा दूँगा तुम्हारे बाप दादा की आबरू को धूल में बस बस और कुछ ना कहिए तो मन्सूर है मेरी बात तुम्हारा पेश्की आओ बिलकुल पास आओ आओ ऐसी पेश्की करें आज आपके खांदान में होगा हमारे में नहीं है देख लूँगा तेरे खांदान की शान निलाम रदोने की वज़े है भगवान की इच्छा है अजीब बात है काल निनाम और आज है खेंसल ये भी भगवान की इच्छा है कह दियाना यह भगवान की इचा है? तो फिर हमारे आने जाने के खर्चे बर्ज के जिम्मदारी हो भी वह भगवान की इचा है ओध अच्छे है ओध अच्छे ओध अच्छे ताटाजी आप उपर कैसे चले आए? नीचे तो बाजार लगा हुआ है मैं तुस्से कुछ अकेले में कहना चाहता हूं बिटिया बात क्या है दादा जी बात मेरे लिए शर्म से डूब मरने की है मेरा बेटा, बहु, सब सगे संबन्ती इस दुनिया से जाते वख तेरी जिम्मेदारी मुझे सौब लाएगी मैंने सोता था, भगवान का दिया बहुत तुछ तेरी जिन्दगी को समारने और सुफी बनाने के लिए मैं कोई कसर न उठा रखुआ लेकिन आज जब ये घर और घर की एक एक चीज ने इलाम हो जाएगी और हमारे पास कुछ भी न रह जाएगा दादा जी तो आपको रामदास में नहीं बताया क्या सब जगरा खतम हो गया दादा जी अब हमेना घर छोड़ना पड़ेगा ना अपना सामान सब छंजट मिट गए कैसे ज्यान होनी कैसे होगी बेती तक दीर साथ देती है तो माधने वाला ही बचाने लगता है मदन मदन बाबु मुझष मदन? मदन क्या? वो मुझसे शादी करना चाहते है मेरी शादी से ही ये झाजट मिटता हो तो क्यों न मिटे? क्या? में उनसे शादी करूंगी शादी नहीं? वो शैतान निलाम में बोली लगादर तुझे खरीदना चाहता है शादियां तो कुछ ले देखर ही की जाती है दादाजी इसमें खरीद बेच कैसा रिष्टे की गाठे मजबूत करने के लिए वो एकसास का लेंदेन होता है ये खरीद बेच है मदन बाबु बड़े महरबान और रही साथ में दादाजी मैं बड़ी भागवान हूँ जो घरानी की आपनों बचाने का मौका घर बैठे मेरे हाथ आगया आज मैं बहुत खुश हूँ इतनी इतनी खुश हूँ कि दिल चाहता है कागा कर आस्मान सफ़र उठा दूँ मैं बहुत पाचार हूँ बिठिया कहाने के बहाने मुझे रोना न सुना महलो का राजा मिला के रानी बेटे राज करेगी खुशी खुशी कर दो बिदा तुम्हारी बेटे राज करेगी महलो का राजा मिला के रानी बेटे राज करेगी गलियों गलियों धूम मचेगी गलियों धूम मचेगी कांधे कांधे डोली चलेगी डोली में डोलेगा जिया डोली में डोलेगा जिया के रानी बेटे राज करेगी खुशी खुशी कर दो बिदा तुम्हारी बेटे राज करेगी जिस घर जाए स्वर्ग बना दे जिस घर जाए स्वर्ग बना दे दोनों कुल की लाज निभा दे यही बाबुल जी देंगे दुआ के रानी बेटे राज करेगी खुशी खुशी कर दो बिदा तुम्हारी बेटे राज करेगी बेटी तो है धन ही पराया आपा सकने कोई कब रख पाया भारी करना ना अपना जिया भारी करना ना अपना जिया तुम्हारी बेटे राज करेगी महलो का राजा मिला के रानी बेटे राज करेगी खुशी खुशी कर दो बिदा तुम्हारी बेटे राज करेगी महलो का राजा मिला है इसकैर करें Ó आई जोखो आई कि आईgil को आई माफ कीजिए गीं साहब आपको बेकारी तकलीफी यानि राज साहब बड़ा अफ्सूस की बात है निलाम तुरज होगी है वजय वजय बड़ी दिल्चस्प है है मैंने ठीक कहा न मदन बाबू बिल्कुल ठीक वई आखिर बात क्या है आप अंदर तु चलिए माय आर्ज करता हूँ चलो प्रेवा कर्स के बदले में आप देनलार की लड़की खरीदना चाहते हैं सौदा तो बहुत अच्छा है एहसान से दभी हुई यह खूबसरत लड़की कबजे में और माल तहेच में मदन बाबू बाबू आप बड़े चौकर सुकानदार हैं यह क्या पत्तमीजी है अप्रेमा पत्तमीजी नहीं है तमीजतारों की तारीफ कर रही हूं मैं तो बहुत खराब बात है कोई कुछ भी करें तुमें किसी पर ताने कसने का कोई अधिकार है तूफ तूफान मालूम होता है एक्सक्यूज मी अधिकार मेरे से राइसाब से मुलाकत करा दो बहुत बड़े आदमी हैं आउना अप्शन काईगी आप है हमारे अजीज कहो महरबान कहो बुजर्ग कहो राइसाब आप है प्रेमा जी मिसिस राइसाब इनको तब जानी चुके हैं मेरी मिलकर खुश हुआ मदन बाबो आपकी पसंद का कायल हूँ आप लोग बैठे मेरा ख्याल है कि शायद आप वापस जल्दी नहीं लोट सकेंगे मैं आपके खाने पीने का इंतिजाम करती हूँ रामदास रुमा तुमने बिलकुल मेरे दिल की बात कहे ती काबा थे बट्या आप लोग के खाने पीने का इंतिजाम करो तुम सिर्फ खाने का इंतिजाम करो पीने का माँ खुद कर लोगा मदन बाबू तुम्हारी पसंदो हमने देख ली अब हमें कम से कम वो चीज़ें दिख ला दो जिने हम खरीबना चाहते थे बिलकुल बिलकुल हाँ आई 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 चलो परेमा कौन है आप जी मैंने पूछा आप कौन है आप जी मैं कस्वीर बनाता हूं यानि कि मैं पेंटर हूं पेंटर पेंटर और यहां नकल करने के लिए किसी असल नजारे की तलाश में आज इधरा निकला था लेकिन मुझसे पहले उस रंग्रेज ने अपना ही रंग शड़कना शुरू कर दो आई अंदर आजाए शुक्रिया कौन हो तुम जवाब क्यों नहीं देते मैं पेशे से चित्रकार, शौक से गवया और हालाथ से शर्णार थी हूं यानि सब मिलाकर आवा रही है न यूभी कहा जा सकता है और यूभी समझा जा सकता है कि किसी जमाने में चित्रकार और गवया राजदर्बारों की शांस हो जाता है आप नहीं जाएंगे, मदन बाबू, अपने घर पर और अपने ऊपर अभी तक मेरा पूरा अधिकार है आप बैठिये मुझे बहुत अफसोच है कि मेरी वजह से कोई नापसंद आने वाली बात पैदा हो गई मैं चला ही जाओ तो अच्छा है बारिश बंद हो जाए तो चले जाएगा इस इंतजार मने जाने कितने देर रुकना पड़ जाए मुझे कोई बात नहीं, थोड़ा इंतजार कर लीजिए माजिक ये और कौन आया अरे आधी पानी से बचा के लिए टौर आ गए है बिटिया बाग कर नहीं इसरा ध्यान रखना रामदास ध्यान कहें का मानिक जबती और निलामी की परिशानी में दर्वाजे पर आकर कोई बिना खाय पिये न लोड़ जाए बाबाबाबाबा मानिक आप हो का जवाब नहीं लग पियो दवा पिये आप यहां क्या कर रहे हैं आईए हॉल में बैठे यह तो मालूम हो गया कि आप पेशे से चित्रकार शौक से गवईये और हालत से इस रख्षर नाथी है लेकिन यह सब मिलाकर आपका शुबनाम क्या है यह सब मिलाकर तो वह साब बताए चुके अवारा अपने आपको खुदी निशाने पर रख दीना भी एक शौक हो बड़ दिश्चास इंसे मिलिये आप है मिस्स नाई सहाब और आप अवारा इस्क्यूज मी मैं भी है रामदार एक और महमान के खाने का इंतिजाम करना पड़ेगा हो जाएगा न यह कोना पूछे की बात है जहाँ दस हुआ एठ यह और सही बस दसीच है महमान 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 यह धरम खाते में घर भी का जा रहा है उनकी महमान दारी में फरकर नहीं आता है जा इसे दादा वो इसे पोती कहां रहते हैं आप जी रहता तो मैं शहर में हूँ लेकिन हम खुद भी खाना खाकर थोड़ी दिर मियां से जाने ही वाले हैं हम आपको रास्ते में छोड़ देंगे और फिर यह खानी का वक्त है आप भी खाना खाकर चाहिए बहुत बहुत शुक्रिया लेकिन खाना मैया नहीं खा सकूँगा क्यों रात भी हो गई है और बारिश भी गिर रही है और फिर भूग भी तो लग रही होगी भूग तो जनाब लगती है लेकिन भूग भूख में फर्क होता है। फर्क सिर्फ इतना ही कि अमीर भूख को मालता है और खरीब को भूख माल डालती है और आप शयाद यहीं चाहते हैं कि आपकी भूख आपको माल डाले। यह ऐसी कोई बात नहीं असलिएत में यह दावत मुझे महेंगी पड़ेगी बदले में आप मेजबान की एक तस्वीर बना दीजेगा तस्वीर? आपने कहा था ना आप पेशे से चित्रकार और शौक से गवईए हैं पेशे की बाद छोड़िए शौक पूरा कीजे आज बड़े अंदाज से मेरा शौक पूरा होने की घड़ी आई सुनिये ये लेबल क्या लगे हूंगा ये सब बिखने के लिए है बिखने के लिए क्यों वखत वखत की बात है हमरे मालिक कहते हैं इसी का नाम जिंदगी है क्या देख रहे हैं कितनी खुब्सूरत है ये मूर्थे ऐसा लगता है अभी बोल पड़ेंगी समझ में नहीं जाता कोई इनकी कीमत कैसे लगा सकता है क्या इस सब बिखाऊ है बिखाऊ थी अब नहीं है क्यों कि इन सब मूर्थों के बदले में एक सूरत बिख गई अब बाप बाप वाले हैं जाए चाल के खाई लो तुम भी चलो बिट्या लेट्स वेरी अब लगते वोगते वाद कर रहे थे वो दाल्चीनी वाली जी थी अब ने ने आप उदर बैचिए आप बैचिया मैं करूं अबेटीजून। पॉक्षून। जाओ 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 आज वाहाई जरी आज़ा जरी रिचुन। जरी जरी पॉक्षून। पॉक्ष्वीर बनाने वाले यहां नहीं बैठते तो लाट साफ वसवालग बैशे ठाना है मेहमान का हर तरह से ख्यार करना इस खर की पहजीद है इस खर में मेहमान को भगवान का रूप माना जाते है क्या सोच रहे हैं सोच रहा हूं इस खाने की कीमत इस तस्वीर की कीमत से कही ज्यादा होगी आप बना रहे हैं इसलिए या तस्वीर मेरी होगी इसलिए जी कहाने का इसरार आप जी मेरी तस्वीर के नम एक वत्त की भूब मिटाने के लिए responsive नहीं होंगे मेरा पेशा और शौक दोनों मिलकर भी जिन्दगी भर आपकी कीमत नहीं लगा सकेंगे खाना खाईए फर्माईए क्या कर रहा हूं रेखाएं कीच रहा हूं रेखा समझते हैं आप रेखा ची यानि लकीरें लकीरों में जान फूंकर आदमी की सीरत का अंदाजा लगाता हूंगा जाल मत पहलाओं मेरे सामने मैं खुब जानता हूं तुम लोगा की सूरत सीरत को कहा रहते हो रहना से न क्या है जनाब यह तो सफर है यहां रात हो जाती है वहीं बसेरा कर लेता हूं तो फिर आज जहां मुक्त की रोटी खाई है वहीं बसेरा करने का विरादा है क्या मदन भाबू आदमी का आदमी सेतना भी जगडा हो सकता है यह मुझे मालूम नहीं था आप हमारे महमान है महमान की बेज़ती करने का मौका दे कर कम से कम मेरे तहजीब के रास्ते पर कांटे ना फेलाया मिले ना फूल तो कांटों से दोस्ती कर ली मिले ना फूल तो कांटों से दोस्ती कर ली इसी तरह से बसर इसी तरह से बसर हमने जिन्दगी कर ली मिले ना फूल अब आगे जो भी हो अंजाम देखा जाएगा खुदा तराश लिया और बंदगी कर ली मिले ना फूल तो कांटों से दोस्ती कर ली नजर मिली भी न थी आर उनको देख लिया जुबां खुली भी न थी और उनको देख लिया जुबां खुली भी न थी जुबां खुली भी न थी और बात भी कर ली मिले न पूल वो जिनको प्यार है चांदी से इश्क सोने से वो जिनको प्यार है चांदी से इश्क सोने से वो ही कहेंगे कभी वो ही कहेंगे कभी हमने खुद कुशी कर ली मिले न पूल तो कांटों से दोस्ती कर ली इसी तरह से बसर हमने जिन्दगी कर ली मिले न पूल किसी तारीफ करों तश्वीर की या तश्वीर बनाने वाले की तारीफ कि मिले इस्लीए क्योंकि यह नकल है अस्तर चीज ऐसी है कि तारीफ करना मुंकिन है खाने की चीमत से बहुत ज्रादा काम करड़ा लागी एक नजर चुराने वाली तस्वीर एक दिल लुपाने वाला काना भाई सॉदा हमें सस्ता पड़ा है ना कैसे कहूं इन चीजों की कीमत आखने के लिए तो कोई हिसाब ही दिमाज चाहिए अगर आप मुझसे सॉदा ना क पड़कना पड़ता अगर हिसाब लगाने जरूरी है तो सॉदा मुझे सस्ता पड़ा है है कि अगर हिसाब लगाने का इंतिजाम तो ही जाएगा मैंने कि कहा ना मदन बादू हाँ ठीक है आज की खातिर मदन बाबू के हिस्से में ही शाहिए जी हाँ जरूर तुम्हारा क्या एरादा है ये लोग तो जा नहीं रहें अब तुम्हें मुफ्त के सवारी कैसे मिलेगी मुझे मुफ्त का कुछ नहीं चाहिए जनाव आप फिक्र ना करें मेरे पाउंक गाडियों के मौदाज नहीं मुझे चलने की आदत है आदत है तो जादा क्यों नहीं आसे पता नहीं इतनी बक्वास करने की हिम्मत कैसी हो इन कंगालों को दन के कंगाल हिम्मत से माला माल होती है जनाब जा रही है जाना तो है कोई कैसे बाहर जा सकता है ऐसे में जो नहीं जा सकते वो रुप जाते हैं मैं जा सकता हूँ मुझे जाना चाहिए यह आंधी तुफान रुखने तक तो रुखते है अज तुफानी क्या जिन्दकी की रफतार रुखने तक भी रुख सकता हूँ लेकिन शायद मेरे रुखने से तुखवान बढ़ जाए शायद मेरे चलने से ही दुनिया चलती है फिर आदे लेकर माकसा मौतार निश्टितेगा आदे लेकर मेरे चलती है आदे लेकर मेरे ढखिए कि अजू जादी है कुपा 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 कों मेदा मा हूँ याह क्योंत भी सतंनि लुए मोड ब जयाँ ca कि ऐ लूंभ किसे रोग कोन है कि surfing महानमे कि महानमे का थल है ब भी साने क्नार कोन है कि अग्षप एक पर रसुए पर लखन से तलाश करो कोई और तुने पढ़िए क्या कहता था मैं अब मानूहां क्यों अकड़कर बाते करता था वो भेज़िया था इन बदमाश होगा क्या वड़कर कौन मेरे हैं दावत देदी उसे गाने टप्पे उडवाती है गारी में साथ ले जाया जा रहा था उसे मौकिती चांच करने आया था बदमाश अब भुटो सब तुम्हारा जासूस था वो जा लिया वो बड़ी खड़ा मालूम होती है इसके ठीक कर दू सदर् कौन आया है तिरी वक्त नजाने कौन आया है तुम जाके देखो पैट्चा धेरी रात है तुपान चल राए फिर भी कोई ने कोई दर्वाजा जरूर खटखटा रहा है वह थेला रहा है तुम्हावा थेला रहा थेला रह देखर रहा है थेला अरे भी कहा जाता है जहां से आया हूं रुक जाओ हम इस घर के आजमी नहीं जें हमें इज्ञाजता रहा हो प्यां है बैठो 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 सर्थार हमें जाने प्रिया जाने कम कुछ सेवा करें वैसे तो रखा ही किया है हमारे पास हम लोग सफर में है एक हजार निकलाएंगे बटुपे में निकालो इनको काम है जान बजदीवा उस थेले में क्या है मेरा तो जो कुछ है इस भानमती के थेले में ही है जनाब दो बन्याने एक तॉलिया कमीज सबन आज है रंग छे ब्रश करो आवे कबार खाना कबार खाना मात गाए गब से घारू विखनो ! क्लीकल क्लीमकínaा हम मैजबान कुमाराने सर्फ लूटा करते है चलेगी तो हलक में इसे बाहर ठीच ली जाएगी जाओ हम सब के लिए खाना बना जट पट अब भी बना कियो सर्गा इस बोड़िया पर कड़ी नज़र रखना तो जाओर के बच्चे तो इस दिवार के साथ मूर रगा के बैठ जाओ जाओ रोब तो ऐसे चाड़ रहा है जैसे डाकों के सर्धार बल्देवा हो तुम हो डाकों के सर्धार बल्देव से तुम दिलावर जादा हो या अकलमन सरकार ने तो तुम्हारी घोपड़ी किस्टी मर् सवालाग रुपए लगाई है मैं उन भेडियों को अच्छी तरह जानता हूँ जिन्होंने मुझे फकड़वाने के लिए चंदा करके पूंजी सरकारी धर्ती में गाड रखी है मुझे बहुत खुशी हुई तुमसे मिलकर आपको खुशी नहीं खाफ होना चाहिए मैं बड़ा खतरनाक दाकू हूँ तुम्हारी क्या हस्ती है तुमसे ज्यादा खतरनाक दाकू देखे हैं मैंने इसे देखो ये दाकूँ के बाश्चा का बेटा है इसके बाप ने मेरे बेटे को आज से च्छे साल पहले बीस हजार रुपया कर्द दिया था आज ये लुटेरा उसे च्छे गुना बनाकर हमें दर्बदर करने के लिए आया है तुम क्या हो गयर कानूनी तो हो इसे देखो ये कानूनी लुटेरा है बहुत बुद्दु साब का बेटा ये जानना चाहिए कि साहुकार देता ही इसलिए है कर्द लेंदार का मट्या मेट करके वापस लो देड़ा ये साहुकार का बेटा हमारा मट्या मेट करके सिर्फ कर्द की भरपाई से शबर नहीं करना चाहता बलकि ये बगकार सूद दर्सूद में इस बुढ़े लाचार की पोती को भी उससे चपट लेना चाहता चुप रही है दादाजी आप चुप रही है ये किन किन लोगों की भीड़ी जवा है इस घर में मुझसे पूछो ये मैं बताऊंगा इसे और मेरी पोती को तो तुम जानी चुके हो और मेरा ख्याल है ये इन धनी मानी की बेटी है जी नहीं ये मेरी बीवी है बीवी तुम यहां अपने 20,000 के इच्छे गुना वसू करना है अपने कर्स के बदले में एक शरीफ लड़की का जिस्वाद याना चाहते हो मैं उससे शादी कर रहा हूं और तुम को पर रमा देंदारी के बदले में तुम अपनी जिनगी एक सूथकोर के पास गिर्वी रखना चाहते हैं इस बदकार के साथ क्या तुम वाक्री शादी करना चाहते हैं शादी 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 भगवान के लिए मुझे मेरे हाल पर छोड़ दीजे मेरी शादी मेरा मामला है जो मेरा दिल चाहेगा तो करूंगी हुआो बास जादी शादी और अव्जेट फड़त अजादी शादी शादी जादी चाहते हैं वैल को इस बद़ादी मेली है पोटा किसी दिए मेले, चाहे! पाका! आााा! आाा! आाा! आा! आााा! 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 जबान पर काबू रख्ये जनाब। फूकों के पास बंदूके हैं। बंदूकों के वज़े से सारियां कड़ते कड़ें। बंदूक ना हो तो देख लोगा ही कड़ेल कुछता। किवे। यह बढ़ बढ़ करदा। जो, तुम देलो ठलुजा। खरोगा। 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 घुँआ। ज़ां जुआ जाये वचोंज नमक की कीमेश चुका। और तुम औरे पकड़ाई के इनाम से अपने मालिक करदा उतारूगा। 9777 करदा नहीं चुकाना हमें। पिस्तौर लगदे। आज नभोलो मलिक। और जी डाकू की पकड़ाई का इनाम लेखे। इस ताहुकार के पंजे से अपनी बिटिया के छोड़ाई से रहुआ है। रामदास। नहीं, रामदास नहीं! रामदास। नहीं! नमाथ बैटिया, तुम सामने ताहर जो नमा की बदली में खूल नहीं लिया जाता राम धार जुका लो बिस्पूर ये राम धार हम कहने तुम uważ़ा बैटिया राम धार राम? सुमर कशा किसा में फोल कुलिचराने तुम हमका काय को रोग लियो, बिटिया, काय को रोग लियो, आदम मालिक का सारा कंजाना रहा कर देते आओ पट्टी मुंदाल चलिए हाथ हो लिजे ये रहा साबुन, ये तॉलिया, आप हाथ हो लिजे बहुत कहती चोट तो नहीं लगी नहीं, कोई कास नहीं तुम अपनी कोश्टी में जाकर आराम करो, यहां कोई काम होगा तो मैं देख लूगी अच्छा क्या गलत कहा था उसने क्यों रोका तुमने उसे सुनाओ मेरे गिरफतारी के नाम से तुम हमेशा के लिए एक जलील आदमी के चुंगल से छोड़ जाती यह मौका तुमने क्यों खोया यह बेवकूफी तुमने क्यों की जो एक की नजर में बेवकूफी है वो दूसरे की नजर में अकलमंदी हो सकती है अपना अपना विचार है अपने अपने उसूर खलत तुम्हारे उसूर दुनिया के बाजार में ऐसे उसूर कोडियों के भाव बिखते हैं तुम बदनसीब हो रमा जो जान बूच कर जान देने पर दुली हो अचीब बात है दूसरों के जख्मों के टीसों से तुम्हारे कराने के वज़ए तुम नहीं समसकोगी यह बात अचीब बात और इतका दुखतर औरत ही जानती है काश कित्वों थे उसूलों पर बलिदान होने की तकलीफ होका मैं उसे मैं उसे ऐसास कर अपाती है कितने ताज्यों की बात है क्या जो रामदास नहीं किया उसमें उसका क्या फायदा था सिर्फ मेरे लिए ही न अपनी जान तक ही परवा नहीं की मैंने अपनी देश की लंबाई चोड़ाई पैदल चल चल कर ना पी और लोगों की आखों में जांक जांक कर इमान को ठूंदा है आज तक तक तुमने यही देखा है कि इस देश की बढ़िमान लोग औशयर होने के बजाए मकार होना ज्यादा पसंद करते हैं विद्वान अपनी विद्या को बांटने के बजाए उसे साथ लेकर मर जाना अच्छा समझते हैं वल्वान जालिम है धन्वान कंजूस इस देश के कंगाल भी अपनी कंगाले को दूर नहीं करना चाहते हैं कि दूसरों को अपने से ज्यादा कंगाल देखना चाहते हैं मैंने अपने देश में कदम कदम पर फर्द और उसूल की तिजारत होते हो देखी लेकिन जो आज की रात देखा है अनुका ही देखा है इस दरस्ती बरस्ती रात में जो आज रोश्नी के किरन मुझे नजर आई है उस पर मरमेटने कुझी चाहता है किसका चाहर है आप सकत हैं यह हमारे घोडे ने आप के सिपाई को मार दिया यह सिपाही तो आपी का. पीछा जाएगा मुझे आप इसे आज चल सब्सक्रां यहां आज मेह हमारे घोडे ने में तुम्हारे किस global तो मेरे आपके घॉड़े को मार दिया तो मेरा हाथी क्या घ्राष मार आपके हाथी को भी मार दिया इसमें सबसे ताक्तों मोना कुन सा है? वजीब तो मेरे बादशाह ने तुम्हारे वजीर को खा लिया लो तो फिर आप खत्म हो गए जाटा तो ने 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 आपका बादशाह खत्म हो अले मेरा बादशाह के दिम गए? ने बाबा ये ये शितराइन का बादशाह इसमें खत्म हो दूसरा खेल होगा दूसरा खेल? देखे न, कहां सब लोग बैठे हुए हैं चलिए भादशाह के बादशाह को ने खाँगा कट्र जहर से ने जाँगा चला अकेले हैं? बिलकुल बहुत गरीबी है अपने कभी हाथी देखा है? हाथी? क्यों? मरा हाथी सवालाक को होता है ये? मैं भी जिन्दा तो गरीबी हूँ लेकिन मरा हुआ सवालाक से भी ज्यादा का मजाक करना चाहते हैं मैंने जिन्दगी में अपने सिवाब और किसी से मज़ाद नहीं किया यह क्या है यह किसकी तस्वीर है उसकी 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 एक लाठी में भैंस पिचिक जाती है यह उसकी तस्वीर है है इस पिचिक जाएगी पर तिनका नहीं तूटे गा उससे यह पहदी आलसी नजर आता है मुझे यह मेंडग जैसा क्या बनायती है मेंडग नहीं यह वो है तुम्हारा साथी अनाड़ी हो तो एक छलाग में ती मंजिले पर चड़ जाता है तुम्हें मेंडग नजर आता है मेंडग की चलांग देखिये कभी हाथ हो गई और यह क्या है बिना बैलों का छक्रा सा चलते बैल निकालकर साथ साथ मन के छक्रे वह अकिला कंदे से खीच के लिए आता है और तुम्हें वह खुदी छक्रा दिखता है चश्मा लगाव धून की बिवार यह तो है यह किसकी है इनकी कौन दी खोपड़ी क्या आजमी हो तुम यह ऐसी घंगीन और उदास नजर आती है जैसी तुमने बनाई है यह ऐसी ही है इनके चेहरे में मुझे एक बिगलती हुई मुमबत्ती की उदास लव के सिवा और कुछ नजर नहीं आता मानती हूँ मानती हूँ के बड़ी पैनी में जरहेज कलाकार की इसमें मेरा अंदरबार सब पैशान लिया क्या कहा बोलो चुप क्यों हो चुप रहने के शर्ट पर ही जिन्दा हूँ पैदा होने से लेकर आज तक कुंगी हूँ मैं जनम से पहले जिसका बाप बढ़ जाए जनम नहीं जिसकी जने नहीं मर जाए जिसकी जबान यतीम खाने में खुले और खैरात के टुकड़ों पर पलकर जिस पर जवानी आए उसके उदासी और मसकान का मर्म तो कोई दिलवाला ही चाने तो जाने एक बात पूछो इस पुटे खुसट के साथ तुमारी शारी करने क्यों वज़ा है भगवान के लिए ऐसा मत कहिए वो मेरे पती हैं उन्हें समा सेवक कहिए उन्हें दीन बंधू कहिए दानवीर कहिए जवानियों का लुटे रान कहिए मैं मैं उस दिन को पलभर के लिए भी नहीं बिला सकती जिस दिन अना थले के चैरूटी शो के लिए मैं टांस रहसल कर रही थी और ये दानवेर मेरे जिंदगी समारने के लिए अपना तन मन धन लुटाने आये थे पेमा सब लड़कियां तयार है ना राय साहब रहसल देखने आ गए है बिलकुल शो जैसा हो वही कमी न रह जाए अगर रुखश हो गए तो हमारे अनाधाले के दिन ही बदल जाएंगा जल्दी करो न अजी रहसाब आ गया सुनो इसे रहसल मत समझना बिलकुल शो जैसा होना चाहिए समझे तो जल्दी आख मिरानLY मिरानल करो जाएंगा मिरान harात को भ्राइक यू जाए Mu ना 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 मेरी बेरी के बेर मत थोड़ो कोई काटा चुप जाएगा ऐसे जटके से दार मत छोड़ो कोई काटा चुप जाएगा बाबुल में ये पेडल गाया भीरानिती रखवाली मेरे बीरान की रखवाली ओ मैया ने इसको ऐसे सी चाप फूरों को जैसे माली तुम पर देसी आए कहा से कैसे पकड़ ली डाली मेरे मेरे बेरी के बेर मत थोड़ो मेरे बेरी के बेर मत थोड़ो कोई काटा हाई काटा चुप जाएगा बुरिन जरिया कोई नडारे कोई न आख उठाए अरे कोई न आख उठाए ओ ये शबरी के बेर है इनको कोई न छोने पाए अरे कोई न छोने पाए जो इनका रस लेना चाहे अरे जो इनका रस लेना चाहे बनके राब आ जाए अरे मेरी बेरी के बेर मत थोड़ो कोई काटा हाई काटा चुप जाएगा खटे फेके मीथे राखे शबरी बड़ी सयानी अरे शबरी बड़ी सयानी ओ जो इनका रस लेना चाहे बेर मत थोड़ो कितने लक्षमन ने कब जानी अरे लक्षमन ने कब जानी राम ही पहचानेंगे मुझको राम की मैं भी बनी अरे ले मेरी बेरी के बेर मत थोड़ो कोही काटा चुप जाएगा ऐसे जटे से दार मत थोड़ो कोही काटा हाई काटा चुप जाएगा कर दो कर दो तो आप इस अनाथ लड़की प्रेमा से शादी करना चाहते हैं जी हाँ, जो कुछ सेवा बन सके इस शरीप से कितने दिन के लिए, क्या मतलब? मतलब ये कि आप काफी बुए आदमी हैं काफी भद्धा करीका है आपका बात करने का हो सकता है, लेकिन सच तो है ना पचाथ से कुछ ही उपर हो यनि के साथ से कुछ ही नीचे इन से भी बड़ी-बड़ी उमर की आदमी ये बेवा कूपी करते आए हैं, मैं मानता हूँ आपका क्या वास्ता है इस मामने से? इनसान कहलाने वाले हर जानदार का वास्ता है इस बुराई-भलाई का फैसला करने वाले आप है कौन? मैं उस लड़की से जुरूर शादी करूंगा, मुझे कोई नहीं रोप करूंगा ऐसी क्या बात? ऐसी ये बात है के मेरा इरादा बदना नहीं करता रुपया आदमी को इसकदर महरूर बना सकता है? इस तरह मैं आपनी बेज़ती कराना नहीं चाहूंगा तो जिस तरह चाहो करूंग, मैं हर तरह हादिरूंगा ये क्या बत्तमीजी है, मैं एक मिनिट बरदास्ट नहीं कर सकता मैं बाहर इंतिदार करूंगा क्या फर्क है बाहर भीतर में राय सहाब सच्चाई इस चार दिवारी में भी वही है जो बाहर चम-चमा रही है मेरी मानू, अगर हिम्मत है तो समंदरों की छातियां मत डालो उंचे-उंचे पहाड़ों को जुका दो जहरी-गहरी खाईयों को सौंड डालो लेखिन परमास्मा के लिए इंकची कलियों को मत कुचलो यह उपदेश सुनवाने का इंतिजाम करने के लिए भेजा था आपको वो भेंजी कहा गई है वो आपकी लड़की को लेने गई जा हुआ प्रेमा आपकी कभी-कभी कैसी बाते करते ही चाचाजी सारा अनाथ हाला एक भूती नंगी घरीब लड़क्यों के भड़ा पड़ा है उसमें से एक अगर इतने धनीमानी की चाय में चली जाए उसे भाग्यवान का कहे तो और क्या कि अग्यवान वो है जिसे गरीबी में किसी का प्यार मिला हुआ और वो अभागा है जो प्यार से खाली खोकली अमीरी में लोट लगा रहा है यह लड़की भेड की तरह गोस्त के लिए भिक रही या प्यार के लिए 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 भरीवी कविताओं में गाने के लिए ही दिल्चस्प की जीवन के उच्छे नीचे रासे बिना पैसे के पाग नहीं किये जासे ख्रेवां तुम बड़े घर में जा रही है उच नसीबी तुम लिप अल्ला पगर कर ठीच रही है यह रोने का नहीं मुष्कुराने का दिन है राय साहब ने तुमारे रूप और गुंप और मुहित वोकर अनाथ हाला किसी देख एक लाख सुपिया एक चेक से दान दे डाना है उनकी उमर थोड़ी बड़ी है तो क्या तुम उसे बूल जाए यह अनाथ समाज तुम्हरे अससान से कभी नहीं बुज़े इंसानियत हमेशा याद रखेगी तुम भूग से निधाल मासूम चेहरे याद है तुम्हे भूग क्या होती है शाय तुम भूली नहीं होगी आखिर आउरत है क्या आफ अ बताईए म drillड er मर्ड की पाँ की जुकी बिलकुल बिलकुल ठी कहा आपने और उसका वर्ज क्या है जानते हैं आप बरते जहां और शक 것을 है मर्द की दिलबत्तगी मुनरंजा बेशाद बेशाद यही मज़े है कि मर्द उसके लिए लाको रुपया इस तरह उड़ा देता है जिस तरह के हमने उड़ा देता है लेकिन राय साथ रुपया तो आपने अनाथालय को दान दिया है और लज़की से शादी की है हन्वान नहीं आपको शादी किसे कहते हैं शादी तो जनाब और उरत को बहलाने के लिए तजरुबाकार लोगों का बनाया हुआ एक ड्रामा है वरना शादी कीजिए और ना कीजिए और और उरत के लिए कौन सा नतीजा बदल जाता है क्या बात कही है मधन बाबू ने बई शादी किसे मिले या बगएर शादी के मर्ग को चाहिए कि सुन्दर चेहरा सिढोल जिसम बिलकश अदा राई शाहब उस रोज के नाज की तो चारीफ कर नहीं पूरे तो आप नहीं मौजूद थे उस रोज बदनसीबी कहिए और क्या अजीब बदनसीबी की क्या बात है जनाब अ प्रेमा प्रेमा तुना नहीं तुन ने अब सुन्दिया सुनने के बाद तुम्हारी ये मजान मैं और थूआपकी खरीदी हुई ना तुन और थूआपकी मुझे हुक्म दूली बरदाश्ट करने की आदत नहीं है खासकर अपने दोस्तों के सामने मैं आपके हाँ चोड़ती हुए मुझे बेज़त न कीजिए चंदा मांगने के लिए सरयान स्टेज पर नाचने में इज़त है और घर में बेज़त है तब मैं यतीम लाचार और बेसारा थी लेकिन मैं आज आपके पत्नी हुए पत्नी तभी तक पत्नी होती है जब तक पदी के इशारों पर चलती है चलो मेरे साथ जनाप इन से मिलिए ये हैं हमारी बीवी इनकी एक एक अदा पर नज़र जालिए और हमारी पसंद की जोज ये एक छलक हमारे दोस्तों को दिख़ाओ कि इन्हें मालूम तो हो कि आप दार पत्थर के राय साथ कैसे पार्खी है रहने दीटी राय साहाब आपकी पसंद और परक्त आब रूदार लोगों में पहले ही बहुत मौशूर है ये नहीं राय साहाब की खरीदी हुई आप लोगों की चर्णों की तासी आज दरूर आपका मन बहलाएगी तो इस तरह तुमने अर्मानों की ओली जिलाए रमा मैं तुम्हें बार बार खबरदार कुरी है कि करतेवे का नक्ने चेरा पहं कर यह जो संकट तुम्हारे सामने आया है उसके लिए बिग पचाना रमा उसके लिए नसीयत करना आतान है लेकिन अमल में आना बहुत मुशले आना है अगर वाकिया आपको इनके साथ हमदर्दी है, तो चुका दीजी ना मेरा परता है मैं अपनी आर्ज़ों और महबत का खून का नेकले तयार हूँ आदमी की खाल में चिपा हुआ तुसत पैसे का भूका फिडिया है पिरी चाहदी में इनसान का दिल नहीं, एक सौदागर का दिल है तुम महबत का राम के लेता है तुम मुझे महबत का राज बताओगे जिसने खुद महबत को गलिल किया अपनी औरत पका खून कर डाला वो मुझे महबत का भेट को इंचाएगा जूट है, जूट है ये बात, पिल्कुल सच है ये बात सारी दुनिया और तमाम सर्थारी रिकॉर्ड इसका गवाह है कि तुमने एक खुली भारी लड़की को उसके माबात की मर्जी के ख्रास पहले अपनी मुझे महबत में पाजाएगा वप जादी और पिर उसके जिसन को बेच कर तुमने अपना पेक पाणना चांगा जब उसने इंकार किया तो तुमने इसक जिसन को टुकड़े करके ठ्माबत मुझे वाहत की बात करते हो जूट है ये चूट है ये जूट है ये, जूटा है बात कि दुनिया मुझे बेमान बदकार और खुनी कहकर कोसा करें लेकिन यह सचा है नहीं है मैंने अपनी औरत का खुण नहीं किया मैं तुस्से प्यारी प्यार किया है तो मेरे नाम पर लगे हुए एक खुन के धपक को दो रहा है मैं सच कहता हूँ मैं डाकू बनने के लिए नहीं जन्मा था मैंने कब चाहा था कि मैं किसी के खुशियां छिमी बायर तो सब को खुशिव में जीते देखना चाहता था मैं तो अपनी एक सीधी साधी जन्गी थी जिसका एक ही सपना था एक ही के वो सपना सच हुआ था वो की कोपा कोपा कर मैंने गाया था तो हुँआ हुआ हुआ पहरे ताल मिले नदी के जल में नदी मिले सागर में सागर मिले कौन से जल में कोई जाने ना ओहरे ताल मिले नदी के जल में नदी मिले सागर में सागर मिले कौन से जल में कोई जाने ना ओहरे ताल मिले नदी के जल में सूरज को धर्पी तरसे धर्पी को चंद्रमा धर्पी को चंद्रमा पानी में सीप जैसे प्यासी हर आत्मा अमित वारे पानी में सीप जैसे प्यासी हर आत्मा भूंद छुपी किस बादल में कोई जाने ना ओहरे ताल मिले नदी के जल में नदी मिले सागर में सागर मिले कौन से जल में कोई जाने ना ओहरे ताल मिले नदी के जल में अंजाने होटों पर तू पहचाने गीत हैं कल तक जो बेगाने थे जन्मों के मीत हैं जन्मों के मीत हैं ओ मितवारे कल तक जो बेगाने थे जन्मों के मीत हैं क्या होगा कौन से पल में कोई जाने ना ओहरे ताल मिले नदी के जल में नदी मिले सागर में सागर मिले कौन से जल में कोई जाने ना ओहरे ताल मिले नदी के जल में इडे यह में एस लिए यह में इय बॉप इय यह agency मेल ले आया तुझे कैसे लगा? गुपा, तु इस वक जहां है यह जगा सबसे उंची है चारों तरफ में दिया है उनके आगे क्या है? बाग, बगीचे और उनके आगे? बाड़िया उनके आगे? और पहाड़िया उनके आगे? उनके आगे उनके आगे बहा से राते यहां से देखिया पर आज की रात का रूप कितना नशीरा है आगे? बूंदी पैड़ रही है पर अरी उनके प्राफ आगे रही है पर आगे रल्ग बारे शाइगे बारे शाइगे मैं वो बंगले के खिड़की दिरहाज़ बंद करके अब यहाँ किया भारे शाइगे wa फे बारे शाल वोग झाइगे कम दो बंगले करणी बंगले केड़ बंगल बंगले what कर भारे जिरहाँ थाल कि अपको बंचे खिए एजू को मुड़ाने कि अपका हे प्रफेटेश पूराजने कि अपकाने कि अपकाने गलत जादski ते आनने। थो निद्वा प्रिंव कोक्तव सब्सक्राइब अब विद्वाइब प्रुपा, तुने कभी कुई सपना दिखा है? एक देखा दादी, किरा? प्रुपा, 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 प् चुपीदार उस डप भंगलो को ओड़ा है हाँ सर जमाल ले बैच्छित्ती आमाझे ती में शुब़ाई सोल आते हो क्या ने सर्फ, मैं शुब़ा नहीं सा अच्छ आ चलिए मैं डप भंगला खूदीजी बंगला गोड़ा तो भुख है अफसर लोग आना वाले, कब? क्या मालो, सुबही आजाए? सुबही आजाए ना, तो रात रात तो रही सकते हैं न हम? मुझे था आर्डर नहीं है साथ तुम्हे आर्डर नहीं है, लेकिन मेरे पास आर्डर है जब परवाना ही मौजद है, तो कौन रोख सकता है? अच्छे सुनो, क्या नाम है तुमारत? जी, बल्देवा देखो बल्देव, भूब बड़े जूर के लगी है, कुछ खाने का बंदोबस को जी, खाने का तो यहां इस वक कोई बंदोबस नहीं है, अरी, ऐसे कैसे है, रात कैसे गुजारेंगे हैं, वो साब मैं कैसे बताओं, हाँ साब, नीचे गाउं में एक दुकान है, आब वहाँ चले जाई है, तुम कैसे बना क्यों है मेरा क्या है साब, अभी तक तो हाथ से ही बनाता था, अब नहीं बनाओगे, अब, आज की रात तो बनाओंगा नहीं, क्यों, आज की ही रात क्या बात है जाने कौन है, इसमकद हमरें सरकारी ही सही, मगर भूके हैं ना, फिर, फिर क्या, भूके हैं तुमने खाना मिलना चाहिए यहां कोई लंगर खोन रखाए क्या, यह तो बड़ी नसीब की बात है, कि सुहाक की रात में तुम्हारे दर पे आके तुमसे खाना मांग रहे है कोपार कोपार दुलहन से तुम्हारा मिलन होगा ओ मन थोड़ी धीर धरो बाहों में चांदी का बदन होगा मन थोड़ी धीर धरो दुलहन से तुम्हारा मिलन होगा मन थोड़ी धीर धरो मन थोड़ी धीर दुलहन से तुम्हारा मिलन होगा चांद परी है चंचल है वो थेरी है चित चोर मुख्डे को ही तक्ते तक्ते हो जाएगी भोर गोरी धन का तुम्हें दर्सन होगा ओ मन थोड़ी धीर धरो बाहों में चांदी का बदन होगा ओ मन थोड़ी धीर धरो ऐसी बेता भी है कैसी पड़ी है सारी दाथ जी भर भर के कर लेना तुम्हें सिनिया से बात का आधे पे जुका सामन होगा ओ मन थोड़ी धीर धरो बाहों में चांदी का बदन होगा ओ मन थोड़ी धीर धरो वो है तेरी पदमनिया और तूबा का रजपूत गजभर की छाती रखता है दिल भी रख मजबूत नेनो नेनो में रन होगा ओ मन थोड़ी धीर धरो बाहों में चांदी का बदन होगा ओ मन थोड़ी धीर धरो दुलहन से तुम्हारा मिलन होगा ओ मन थोड़ी धीर धरो aos 6116 वाल संहारी थेंज़ा निवे बहता है 202 वाल्य church एमने में फ्री दीर लग गए है कुछ आथ हुए यह मैवह लाजितुम्षञ अ है यह लेजा दुम्हारा ले लेजा प्धी मेरवाई लुग मेरें मावी मिला सरकार मुर्जी है अन्बे आलू प्यास सब में गया है वाड़ी गुड़ कैसे बनो कि इसे कैसे बनो इसकी फिक्र मत करो वो तुमारी और बना लेगे बेरी और हाँ तुमारी और आए थी रोशनी पानी का इंतिजाम करने सब समझा दिया है वसे जैसा वो बनाएगी वैसा ही खाएंगी तुम जाओ अच्छा सब सुनो ची सरकात ये लो अपनी औरत की नजर करना हमारी तरफ से साब इतना ये तो बहुत ज्यादा है उजू बल्देवा अजू बहुत खुश है ले जाओ साब इसकी क्या जुरुरत थी है अच्छा बड़ी मेरवानी उजू बड़ी मेरवानी क्यों में में चुराए भुपा भुपा मुझी मचुकरा भुपा दूरौ दूरौ भुपा में में लुट गजू मुझे, मुझे लूट लिया मुझे लूट गई मुझे लूट गई तू रहो, छूना मत मुझे अब तुन्हे देने के लिए कुछ पहले ही मेरे साथ कुछ नहीं अब सण पुपा, पुका, कुछ … था, मुझे वाले ल Conference और पुक की फूग मेंगी है क्या भूभ, भूभ एक सिगर्ट वाले पूपल्दे, बहुत काम किया होगा तुमने, बहुत थकते होगे, आँ थोड़ी सी शराप की तुमने, थोड़ी सी पी लो, साब थकावट दूर हो जाएगी हैं इतना सारा इनाम पाकर तुफ फूश होगे हो तुमारे होगे क्या हाँ, मलदीव, उसी कब बदला चुकाने के लिए परजबे गाएघ? होदेवर हुआ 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 मैंने शाहिद तुम्हारा दिल दुखा दिया तुम इस तरह क्यों चलियाई मैं तो अपनी कहानी सुनाना भी नहीं चाहता था कोई चाहे मुझे कितना भी घलत क्यों न समझे मैं किसी को अपने दिल का दर्द दिखाना नहीं चाहता लेकिन उस सावकार का तुम्हारे उपर जल्म बरदाष्ट न कर सका और मैं चलक उठा कुपा मैं मैं कुपा नहीं ही तुम्हारी सूरत में मुझे अपनी कौपा नजर आती है हमें समझ गई थी हमें तभी जान गई थी तुम्हारी तरफ बुटती होई तेड़ी नजरों को मैं उंगलियां को अचकर फोड़ दालूगा अपनी कौपा को दुनिया की बदनजर से बचा कर अपने चादी के पर्दे में छुबा कर रखनूगा मेरे सीने में साय नाउन हो रही है कौपा मेरे भाया मुझे भाया मत कहो मेरी आखों में आखें डालकर देखो मि तुम्हेरी गौपध नहीं हुआ तुम गौपध ? Lord QoPadda मर गी है । God QoPadda मर गी है QoPda to inspiring God. हो थजे उसा're ठाइ। झाल पुझ स कर दो ट्पला कि आफना Durchनelas है थे। कि किस की तसीर बना रहे हो सूरत वही है लेकिन लिबास दूसरा है देख रहा था अध्याती कपड़ों में यह सूरत कैसी लगेगी क्या वह हरान क्यों हो गए दुखी दिल के जोश और जजबे से एक औरत का बदला लेने के लिए नजाने तुमने कितनों को मौत के घाट उदार दिया प्र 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 जूचता हूँ आज इस घर में आकर फिर तुम कुछ ऐसी ही हालत में फस गए हो जुम बरदाश्ट करने की याद़ चूट चूट चुकी है तुम्हारी पता नहीं एक दूसरी और पर जुम होते हुए यहां तो वकील मौजूद है तो फिर दूएक मालदारों को लूटना पड़े दा मुशा है इस से भी क्या होगा नाजान आदमी लूट की रखम से कर्द नहीं चुकाया जा सकता है तरकार हिसाब मांगेगे पिर तो बस ऐसा ही लगता है कि राय साहब की तरह मदलाल भी इस लड़की की कुर्बानी लेकर ही रहेगा क्या वाकता है बल्देर की जीते जी तू अख़ड आदमी है सोच नहीं सकता है तू तो अकलमन है तू बता है को तरकी मुझे मार डाल तूजे तूजे क्यों कि मेरा जिसम बेकार और मेरी लाश कीमती है दमाग खराब होगा तेरे वरे से क्या फैदा पल्देव अपने चचा की वसीहत की मताबिक मेरी शादी की एक साल बाद मुझे बहुत बड़ी रकम मिलने वाली है और अगर तेरे नसी में शादी न लिखियो तो फिर भी मैं यह रकम किसी के नाम भी वसीहत कर सकता हूं लेकिन रकम उसे मिलेगी मेरी मौत के बाद ही मैं इस लड़की के नाम उसकी वसीहत कर दूँ तो वह फॉरून इस मुसीबत स्याजाद हो जाएगी तो कर ले वसीहत मार ले बोली अपनाब मेरे सर पर यह खून क्यों दरता हूं कि मेरी खुदकुशी से लगु के चीटे ओड़कर उसकी नेकनामी को दाखी न बना दे वरना तेरी खुशामत न करता अबे घंटे दो घंटी की मुलाकात में ही जान हथेली पर रख दी तो ना जान हथेली पर रखने के लिए तो भल भर की मुलाकात ही काफी है तुझे जितना कहा है कर और चला जाए यहां से मार खुली अर्शकल खुलियां बहुत महेंगी होगी है देख बलदेव तू मुझे नहीं मारेगा तो मैं तुझे मारूँगा काम्याब हो गया तो तेरा इनाम उस लड़की को बचाएगा मारा गया तो वह मेरी दौरत पाएगी दुनों तरह से उसकी मुश्किल आसान होकर रहेगी बोल क्या कहता है हाहाहा बेवकूफ सब बेवकूफ हाहा क्या तरह हाहा पुरी अनुकी रात है आजकी यह तस्मीर वाला जीवन दान करना चाहता है किसी के लिए किसके लिए उसके लिए जो औरत की सूरत में देवी बनकर इस धरती पर उत्री है जिसकी शराफत आदमे को नेकिया करने पर रुकसाती है जिसको मुसीबस से बचाने के लिए एक अधना सनोकर मेरे मुकामले में बंदुक तायन कर खड़ा हो गया ना खोज उस तुसाओकार के बेड़े को गोली माने को खड़ा हो यह ट्याना उसी के लिए अपनी ज़ानों माल कुर्बान करने खुमबच लरा है हाहा जिदर जिदर फ़श्या सर्दर उसक्ण वह गोली ख़ाए वस्दावण को बहए कि इस जञीए हजूर, हजूर, बल्देवा डाको को गिरफतार कराने का इनाम सवाल लाक रुपिया है ना? हाँ, क्यों? तुनिस्पेक्टर साथ, जल्दी चलिए हमने साथ कहाँ? द्वारका परशाद जी के मकाम पर लेकिन तुम हो को? मैं उनका नौकर हूँ सकार, जल्दी चलिए नहीं तो हुआ, चडिया उड़ जाएगी और यहां हमरा इनाम उड़ जाएगा वो बल्देव डाकोई है तो चडिया बनकर उड़ भी गया होगा आफ तक वो मोकरी लास ही लेकर आपके सामने आते इनाम के लालत में बल्देव के लाश का सबना बहुत लोग देख चुके हैं अब तक जाओ, क्यों नीन खराब करते हो अपनी रामदार, रामदार अरे क्या हुआ, ये क्या हो रहा है इस घर में, कोई बताओ तो सही रामदार, रामदार सरदार, उस नोकर के लोटने से पहले में रास्ता पकड़ लेना चाहिए खतरा सर पे सवार है चलिवी करो सरदार, देख खतरा मोल लेने से फाइदा क्या सादर जी, रामदार नहीं है घर में हाँ, कहां गया? पता नहीं, इनाम की लालज में पुलीसों खबर देने ना चला गया हो अरी, इस बुलापे में मेरी सुपहधी पैस्याही, मेरे वफदार ही लगाएंगे, क्या? चली जाएंगे, मैं हाथ जोडती है, आप चले जाएंगे जाने से पहले मुझे कुछ हसाब चुकाने है नहीं, नहीं, रामदा साब को मारना नहीं चाहता उस भोले आदमी की भल्यकन, मेरे बचाओं के लिए और कुछ ना सोच सके आने दो उस बुद्दे को वो मुझे बचाने की धुन में ये भूल गया, कि वो किसी दूसरे की जिन्दगी से खेल रहा है मुझ पर रहन कीजिए, पुलीस के यह आने से पहले ही चले जाएंगे पैस लेकी खड़ी आ गए, आज मुझे सब हसाफ चुकाना होगा अब से बहुत देश पहले तेरे सीने में गोली उतारकर तेरे सारे ले इन देन ख़तम कर देना था मगर शायद तेरा हिसाब मेरे हाथ में नहीं गारी की जारी जाएंगे क्यों? गारी की जारी जाएंगे यह लोग, तुम लोग फारण रहाना हो जाओ, मगर आप सर्दार मुझे कुछ और हिसाब चुकाना है नहीं सर्दार, हवाप वहाँ, जाओ अरे क्यों लेन देन के इस चक्कर में पढ़कर तुम अपनी जिंदगी को खत्रे में डाल रहे हो जले जाओ मैं आप ते हाज जोड़ती, पाव परती ही, अपी भी मुआ कर भाग जाएंगे यहां से समा अरे कहा है बल्देवा? भाग गया भाग गया? कहा भाग गया? मालूम नहीं, राई साब की गाड़ी लेकर भाग गया है कहां भाग गया? कैसे भाग गया? कहे को भागे जिये उसको हम अपनी जान पर खेलके तुम्री बर नसीब को धक्का दिये चाहां और तुम जान बूच के उस साहुकार के जबड़े में अपनी गर्दन भताई दियो यह का की है, मिटिया? बोलो, उन धोका देगिया है कि तुम धोका खाए गई हो बोलो, भा यह करेताओ जयोताओ प्रादतु कि मल्देवा डाकू तुम्हें चारों तरफ से खेर लिया गया है अगर तुम अपने आपको हमारे हवाले कर दोगे तो शायद सजाए मौट से बच जाओ खागने की कोशिश बेकार है तुम अप बच के कहीं नहीं जा सकते कुट्थे की मौत मरने से चुप चाप सरेंडर करना तुमारे हख में होगा मैं तुम से फिर कहता हूँ अपने आपको हमारे हवाले कर दो छायद से जाए चाहे है अज नमक की कीमत चुकाऊंगा और तुमरे पकराई के इनाम से अपने मालिका करजा उतारूँगा करेंगे हैं दुनिया की कोई ताखत मुझ पर काबू नहीं पा सकती थी मगर ये इत्टफाक है मेरे पिस्टोल खाली हो गया था गुलिया तो है इसमें जो हिसाब चुकाना चाहते थे वो सब चुका लिए हाँ सब सवाएक है पुजूर मेरी गिरफतारी काई ना रामदास को ही मिलेगा ना आहाँ ज़रूर मिलेगा फुजूर एक मिलादा देखता हूं सब को बेफकूफ कहने वाले ने आज खुदी को सब से बड़ा बेफकूफ साबित कर दिया आज कुछ मांगो तो भी आज जो भी मांगब देगा तूंगा पुछ मेसे एका देखता हुआ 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 मालूंत कर देखता हुआ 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 भाले पुछ मुड़ें झीओ मुश्कोएल Stephen कर देखता हुआ कर दिख कि गर था रहां, पुपाना फिर्चा करें गाल कि अवारा दोाओ ये हा अवारा detto के बाल, हमेज ऐसे बचाहरी है कि अवारा दो ऑाल करना अवारा दो ओे वार दोर ढाल वार दोम भाराणा दो रर खी 3 क्या लिए क्या वो आपसे सीधे सचे लोग हमेशा इसी तरह कुर्बान होते आए हैं कर दो आपसे कर दो आपसे दो झाल झाल